तो है गाईस स्वागत है आप सभी साथ यूँका एक बर फिर से आपके अपने YouTube चैनल एक Smart Study में तो गाईस इस वीडियो में देखेंगे भौत ही की के ठीक है देखो भौत ही की के कितने कोस्टन देखेंगे गाईस टोटल कोस्टन देखेंगे हम लोग 100 बहुत ही कम समय में य यह सारा कोस्टन हम लोग देखने वाले हैं ठीक है तो सभी साथ उसे रिक्वेश्ट है वीडियो को सभी साथी लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे अपने अपने दोस्तों के साथ अगर कोई भी साथी नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अन कर लिजेगा जिससे आप लोग को सारे क्लासेस की नोटिफिकेशन आएगी ठीक है तो गैस चले फिर सुरू करते हैं देखते हैं आज कौन-कौन से क्वेश्टन से क्लास में हमारे तो वीडियो को सभी साथी लाइक शेयर कर दीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे बेल आइकन सब्सक्राइब क्लाइक होते हैं क्योग क्यों क्यों वो बायो से हल्की होती है ऑप्सन हमर एकरेक्ट हो जाएगा आगए देखिए अगनी का सही बर्नन निमनल खित में से किसके द्वारा होता है तो देख़े राइटसरा रोज जाएगा दिर्ग पारस मिसाइल लंबी दू तुरनियम जो होता है अंतता किस तत्व के इस्थाई आइसोटोप में बदल दिया जाता है तो याद रिखिएगा सीसा के सीसा करेक्टर हो जाएगा लेड आगे देखिए अगली कोस्टिन के निमनल खित्में से वहाँ व्यक्तिकों ने जिसे भारते मिसाइल प्रधुगी की । और देखिए निमनल फितमें से उन रेखाओं को क्या कहा जाता है जो उन अस्थानों पर जंजहाती है तो दिखेगा राइट उसर हो जाएगा आई-सो ब्रोंड ऑप्शन नम्बर सी स्कॉस्टटन का राइट उसर वहगा इसो ब्रोंड पॉर्ट लेंड सिमेंट का उश्कार किसने किया था जोशेफ असपडीन करेक्ट उसर हो अगर इसरा कोन सी है जो पानी को अच नेटरों की निउट्रॉन याद रिखिएगा सभी आगे देखिए ट्राइ नाइट्रो टाइलून का बिस फोटक निमनलकित में से किसके मिशरन के दौरा किया जाता तो अमोनियम नाइट्रेट के द्वारा अमोनियम नाइट्रेट option number c correct आएगा तो गाईध देखिएगा सोर परणाली की खोज करी थी क्या अपलर ने क्या प्रिक्त है नेक्स्ट कॉस्चन आठोहन किस आविस्कार के लिए प्रसिद है अठोहन किसका आविस्कार किया था तो तो देखे जो तारकुल वाली सड़क होती है उनमें तूट फूट तभी होती है जब सड़क पर पानी स्थिर हो जाए तब जब सड़क का पानी स्थिर हो जाता है सड़क पर तब ऑप्सन नमबर भी करेक्ट होगा पिक्नो मीटर नमक उपकरन का परियोग किसे मापने के तो भारत की जो मिसाइल है अगनी सिरी जो है ये अगनी वन अगनी टू ये प्रिथिवी से प्रिथिव पर मार करने वाली मिसाइल है याद रिखेगा आगे देखे नेमनल खित में से सजीवन उत्पन करने वाली वहां कौन सी तकनिक है जिसमें एक प्रतिविम दुसरे में बदल जाता है तो 17 नमबर कोस्चन याद रिखेगा आकरितिक निरूपन ओप्सन नमबर A करेक्ट है आगे नेक्स्ट कोस्चन देख लिए खागोल भोतिकी के लिए भारत में जन्में किस बग्जानिक को नोबिल प्रसकार प्रदान किया गिया है तो प्रोफेसर नेक्स्ट कोस्चन क्लोरो फ्लोरो कार्बन जाद अतर कहां इस्तमाल होता है तो गैस देखेगा क्लोरो फ्लोरो कार्बन रेफ्रीजरेटर में परियुक्त होता है ओप्सन नमबर C करेक्ट आएगा आगे नेमनल खित में से कौन सा कन परमानों के नाभिक से संबंदित नही तो आप्सन नमबर C करेक्ट आएगा मेरोन आगे अधिक्तम जेविक्षती किस से होती है तो देखे अधिक्तम जेविक्षती गामा किरने से होती है गामा किरन करेक्ट आएगा बारुद काविसकार किस ने किया था 22 नमबर कोश्चन देखीगा बारुद काविसकार किया था रोजर बेकण किन ने option number A amen कुछरेगा जे टेंज्जण का विस्कार किश ने किया था 23 नंबर खुर्टबॉट एक रीट पड़ी जळेर देख के लिए और प्जुन का कुर्टर अ गिरेकर पर Hill इस फटिक नेक्स्ट कोस्टन देख लिए अंत्रिछ एबम संबंधित विज्ञानों में अनुसंदान के लिए प्रमुक राष्ट्य केंद्र जी से बहुतिक अनुसंदान परियोग साला करते हैं यह कहां परिस्तित हैं तो याद रिखेगा बहुत इंपोर्टेंट कोस्टन है पंडुब्वियों में निमनल खित में से कौन सा इंधन परियोग किया जाता है तो याद रिखेगा ना भी क्या इंधन ऑप्सन नमबर भी आगे देखिए भारत के चंद्रमिसन को क्या नाम दिया गया है चंद्रियान चंद्रियान वू वान चंद्रियान टू है प्रकास संसलेशन के दोरान ओप्सन नमबर ए राइट है चलिए आगे देखिएगा जहाजों में समय मापने के लिए पर्युक्त उपकरन कौन सा है जहाजों में समय को मापने के लिए पर्युक्त किया जाने वाला ओपकरन कौन सा है तो याद रिखिएगा क्रोनोमीटर ओप्सन नमबर ए करेक्ट है आगे देखिए भारत का वहराज जो गंधक के उत्पादन में आगे है याद रिखिएगा तमिलनाडू गंधक यानि सलफर आगे देखिए यदि कोई दंड चुमबक दो बराबर हिस्तों में काट दिया जाए तो प्रति एक टुकडे की ध्रूबिया सक्ति पर क्या प्रभाव पड़ेगा तो देखिएगा राइट अंसर या थावत रहेगी या थावत रहेगी जैसा था वैसे ही रहेगा आगे दे बेधुत आउचे पित्र का परियोग किसे नियंतरित करने के लिए किया जाता है तो बायू परदूसक को बायू परदूसक ओप्सन नमबर सी राइट अंसर हो जाएगा आगे देखिए उपक गरह संचार के लिए कौन सा बिधुत चुमबक या बिकिरन पर उक्त किया जात है तो सुच मतरंग ऑप्सन नमबर डी करेक्ट आएगा आगे देखिए उपकरनों को किस से घेर कर उन्हें बाहरी चुमबक या प्रभाव से बचाया जा सकता है तो रबड की से रबड की सील्ड ऑप्सन नमबर आगे देखिए यदि किसी परतिरोधक तार को लंबा कर दि डिया जाए तो उसका प्रतिरोध बढ़ेगा बिल्कुल बढ़ता है ऑप्सन नमबर 6 से किसमे रसानी कुरज्या वेधूतर्जा में बदल दी जाती है रसामी कुरुजा का वेधूतर से में रूपान ठ्र fonctionne किस के द्वारा होता है तो बैटरी के द्वारा बैटरी करेक्ट आएगा ओप्सन नमबर D बैटरी आगे देखिए यदि तामबे के तार को दो गुना बढ़ा दिया जाए तो उसका प्रतिरोध क्या हो जाएगा तो गैज देखिएगा यदि तामबे के तार को दो गुना बढ़ा दिया जाए तो उ छुछ पलेमिल में से इक कौन सा परिपत हरेमेंट पर योग किया जाता हे जरूर याद रीक्वन के अथा ओपसंचिर रिगुडर को किस पृत Jak.. छूम्बख मैंगिनिट सुम्बख के ति टिवरता क्या होती चुम्बख के चैतर की तुबरता क्या होट विल्राइब एम्पियर पर मीटर option number D एक photo sale में परिवर्थित किया जाता है किस उर्जा में आगे देखिए question तंतू पर्कार के परिवर्थित सक्ति परकट होती है March 17 देखिए कार Lud 20 में परियोक देखिए अथिकार जीडित सक्ति परकट होती है बिधुत उस्मा के रोप में बिधुत धरा का परवह किसके कारण होता है नेक्शट कोस्चन देख लीजे आगे बिजली के बल्ब के फिलामेंट के निर्मान के लिए टंगश्टन का परियुग किया जाता है क्यों? तो देखिए क्योंकि इसका गलणांक बहुत उच्च होता है option number C correct आएगा बिद्धुतावेस का असा मतरक क्या होता है गाई इस देखिएगा सभी 51 number question बिद्धुतावेस का असा है काई तो याद रखिए बिद्धुतावेस का असा ही काई होता है कूलम option number A आगे देखिए सोर कोसिकाएं किसके सिध्धानत पर कार्टी है तो गाई सोर कोसिकाएं जो है वो किसके सिध्धानत पर कार्टी है तो प्रकास बिद्धुत प्रभाव पर option number A correct आगे देखिए हमारे घरेलो बिद्धुत परिपत में भारिब रिद्धी होती है किसमें हमारे जबारी बिद्धी होती है धारा में ऑप्शन नमबर वीडियों टेप काविश्कार कि ने किया था तो गास किया था चार्ल्स गिंसबर्ग ने और सब्चरार्ण चार्ल्स सुबर्ग आगे देखिए गेलवेनो मीटर के द्वारा क्या पता लगाया जाता है तो धारा ऑप्सन नमबर डी करेक्ट आएगा सेमी कंड़क्टर का एक उदाहरन क्या इन में से कौन सा एक सेमी कंड़क्टर का उदाहरन है तो याद रिखेगा जर्मेनियम अर्दिचालक है सेमी कंड़क्टर है नमनल खित में से वहाई उखती कौन सी है जो सिगनल को निमन परतिरोध से उच्च परतिरोध जेतर में अंतरित कर देती है तो याद रिखेगा राइट अंसर ट्रांजिस्टर करेक्ट आएगा ट्रांजिस्टर आगे दिखिएगा अती चालक वहाँ चालक है जिसका क्या सुन्ने होता है तो अती चालक होता है जिसका क्या सुन्ने होता है तो परतिरोध करेक्ट आएगा प्रतिरोध नेक्स्ट कोस्चन ओम का नियम निमन में से किसके बारे में सही है तो याद रिखेगा इस कोस्चन का करेक्टर हो जाएगा चालक के बारे म कहां परेकत्रित होती है तो cathode में cathode correct हो गया यहाँ next question देख लिजेगा not gate किसके दौरा क्रियाउंतित किया जा सकता है तो guys not gate किसके दौरा क्रियाउंतित किया जा सकता है तो equal transistor के दौरा option number C correct आएगा वहां किरिया जिसके दौरा धातू को चुम्बकिया बने आ जाता है तो देखे राइट अंसर हो जाएगा demagnetization option number demagnetization correct आएगा only option number B आगे देखे डाइनेमो के कायर करने का सिध्धान्त क्या है डाइनेमो के सिध्धान्त पर कायर करता है तो बिद्धुत चुम्बकिया प्रभाव पर option number B correct है आगे देखे गा बिद्धुत धारा का चुम्बकिया प्रभाव सरपर्थम किष्णे आउलोकित किया था तो बिद्धुत धारा का चुम्बकिया प्रभाव सरपर्थम आउलोकित किया था और स्टेड ने ओप्सन नमबर बी करेक्टन्स राएगा और स्ट्रीट के द्वारा आगे देखिए मुक्त रूप से लटकी चुम्बक्ये सुई का अच भोगलिक अच के साथ जो कौन बनाता है वो कितने डिगरी का होता है तो गाइस याद रिखीगा ठारा डिगरी का आगे देखिए क्वे नमब कोन का मान कितना होता है तो गयास दुरूबों पर नमन कोन का मान होता है 90 डिगरी का नेक्स्ट कोंस्चन देखिए विद्धूत मरकरी लैंप में क्या रहता है तो प्रियोग करते हैं तो याद रिखिएगा परती रोधकता को कम करने के लिए ऑप्सन नमबर सी तीन पीन बिजली के प्लग में सबसे लंबी पीन को किसे जोड़ा चाहिए यहाँ पर जो सबसे लंबा पीन होता है उसको किसे जोड़ा जाना चाहिए तो याद रिखिए आधार से निव टॉल ऑप्सन नमबर ए करेक्ट आएगा आगे देखिएगा ट्रांसफरमर पर उक्त होते तो याद रिखिएगा जलते हुए बिद्दुत बल्ब के तंतु का ताप समनेता होता है 3000 डिग्री से साड़े 3000 डिग्री सेल्सियस तक समनेता परियोग में लाई जाने वाली प्रतिदिप ट्यूबलाइट पर निम्नल कित में से कौन सा अंकित होगा तो ट्यूबलाइट किसी चालक के सीरों के बीच विभांतर उसमें बहने वाला या बहने वाली धारा के समानोपाती होता है यहां नियम कौन सा है तो याद रिखिएगा फैराडे का नियम ऑप्सन नमबर बी करेक्ट आएगा आगे घरों में लगे पंखे बल्ब आदी लागे होते हैं किस करम म गरों में लगे पंखे बल्ब आदी जो है वो लगे होते हैं समान अंतर करम में आप्सन नमबर बी राइट है आगे देखिए आदर्स बोल्ट मिटर की प्रतिरोधकता कितनी होती है तो आसमीत आसमीत यानि इनफिनिटी आगे देखिए जब कांच की छड को रेसम से पंडुब्बी में परियोग किया जाता है तो कौन सा यंतर है जो समुद्र से उपर की बस्तूओं को देखने के लिए पंडुब्ब्बियों में परियोग किया जाता है गाईस तो देखिएगा राइट अंसर हो जाएगा पैरी स्कोप ऑप्सन नमबर C करेक्ट है आगे द परिक्त होने वाला फाइबर ऑप्टिकल जो होता है प्रकास के पुना अंतरिक प्रावर्तन यानि टोटल इंटर्नल रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट पर करिकरता है ऑप्सन नमबर D करेक्ट आएगा आगे देखिए द्रिश्टी दोस मायोपिया वाला व्यक्ति कहां की बस्त प्रकास के अपवर्तन के कारण ऑप्सन नमबर A राइट होगा आगे देखिए एक काटा हुआ हीरा क्यों जगमगाता है तो गैसे काटा हुआ हीरा पुनांतरिक प्रावर्तन के कारण जगमगाता है ऑप्सन नमबर C करेक्ट आएगा चंद्रगरहन किस दिन घटित होता है तो गैस चंद्र गरहन जो होता है हमेशा पूर्णिमा के दिन घटित होता है और सूर्य गरहन हमेशा अमावश्या के दिन आगे देखिएगा पुर्ण सुरी गरहन का अधिक्तम समय कितना होता है तो पुर्ण सुरी गरहन में अधिक्तम कितना समय लगता है तो 460 सेकंड का याद रखना आगे देखें निमनल खित में से कौन सा सिध्धान्त परकास के तरंग प्रकृति की पुष्टी करता है तो देखेंगा ब्यति करन का सिध्धान्त आप्सन नमबर B करेक्ट होगा किसी अवरोध की कोर से परकास का मुड़ना क्या कालाता है तो बीवर्तन option number B right answer हो जाएगा आगे देखें परकास के विदुद चुम्बक या स्वरुप की खोज किशने करी थी देखेंगा right answer हो जाएगा मैक्सवेल ने option number C correct आएगा परकास का तरंक सिध्धान किसके दुबरा प्रतियस्थापित किया गया था तो याद रिखेंगा हाइगेंस के दुबरा option number B right आगया आगे देखें जब किसी अस्थान पर दो loudspeaker साथ साथ बज़ते हैं तो किसी अस्थान बिशेस पर बेठे सुरोता को इनकी ध्वनी नहीं सुनाई देगी इसका कारण क्या है तो गैस इसका कारण है ब्यतिकरण option number B यहाँ भी correct हो गया आगे देखें जब हम जल के नीचे सुराही भरने के लिए रखते हैं तो जैसे जैसे सुराही भरती जाती है वैसे वैसे हमें विशेस परकार की ध्वनी सुनाई देती है इसका कारण क्या है तो गैस यह तो अनुदान के कारण होता है तो option number D अनुदान correct आएगा आगे देखिए निमने में से किसके द्वारा सबसे अधिक ध्वनी परदूसन होता है तो देखिएगा किसके द्वारा सबसे अधिक ध्वनी परदूसन होता है तो बिमान से बिमान correct आएगा बिमान जब उड़ान भरता है साधारन बाचित के ध्वनी की तिवरता कितनी होती है साधारन बाचित के ध्वनी की तिवरता कितनी होती है तो 30 से 40 decibel याद रिखिए option number C करेक्ट आएगा आगे देखिए चंद्रमा पर धरातल से दूर विस्पोट सुनाए नहीं पड़ता है इसका कारण क्या है तो गैस याद रिखिएगा चंद्रमा पर धरातल से दूर विस्पोट सुनाए नहीं पड़ता है इसका कारण है बायूमंडल की अनुपस्थिती क्योंकि चंद्रमा पर बायूमंडल नहीं होता है तो यहाँ option number A करेक्ट आएगा बिमानों के आंतरिक भागों की सफाई में किसका परियोग किया जाता है तो गैस याद रिखिएगा बिमानों देखो बिमानों के आंतरिक भागों की सफाई में परासरव तरंग का परियोग किया जाता है option number A आगे देखिए कीडा तता हानी पहुचाने वाले ततोगों को घरों से दूर भगाने के लिए किसको परियोग में लाया जाता है तो याद रिखेगा अल्टरासोनिक तरंग का आप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाए गए हैं चलिए नेक्स्ट कोश्चन देखिए तो याद रिखेगा प्रतिध्वनी का निर्धारन करते हैं तो गाल्टन ने 20,000 हडज से भी अधीक होता है प्रासरव तरंग उसको सबसे पहले सीटी बजा कर दिया था गाल्टन ने आगे देखिए गर्ब मोसम में पंखा चलाने से आराम महसुस होता है क्यों तो गर्ब मोसम में पंखा चलाने से आराम महसुस होता है क्यूंकि हमारा पसीना जो है तेजी से बास्प करीथ हो जाता है ओप्शन नंबर बी राइट हो गया लास्ट कोस्टन देखिए, राफ्रिजरेटर में थर्मो को बनाये रखना, ओप्सन नमबर C करेक्ट हो जाएगा इस कोस्टन के लिए तो यह विडियो तो खतम हो गिया, पूरे 100 कोस्टन में ने कराया आपको कैसे लगए ये वीडियो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करकर बता दीजे वीडियो को लाइक कर दीजेगा और जादा से जादा सभी दोस्तों के साथ सेयर करिएगा मिलते है नेक्स्ट क्लास में तब तक के लिए जाएं सभी को वन दे मातर